हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और यहाँ पे आपको एक नोटिस दिख रहा है और ये टाइम्स ऑफ इंडिया में निकला था, न्यू दिल्ली का है, छः अप्रैल का नोटिस ये ये उसमें छपा था अखबार में। और ये जो न्यूज़ है वो एस सी ई आर टी से संबंधित है। एस सी ई आर टी ने जो वैकेंसी निकाली थी किसकी, assistant PROFESSOR की। जी हाँ, आपको पता होगा कि 27 मार्च से उसके फॉर्म भरे जा रहे थे और तो वो जो NOTIFICATION है उसको खारिज कर दिया है। अब नए सिरे से यानी कि रिवाइज NOTIFICATION जारी किया है जिसमें फॉर्म भरने की डेट चेंज हो गई है और इसके साथ साथ क्वालिफिकेशन में भी बदलाव किया गया है। और ये जो है क्यों उस वैकेंसी को खारिज किया गया है, क्यों उस NOTIFICATION को खारिज किया गया है और फिर नए सिरे से ये NOTIFICATION क्यों जारी किया गया है, इन सब के बारे में मैं आपसे बात करूंगी दोस्तों। वीडियो में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। ये देखिए यहाँ पे एस सी ई आर टी का नोटिस है ये, और ये पाँच अप्रैल का न्यूज़पेपर में ये देखिए उन्होंने निकाला था, तो छः अप्रैल को न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ था। ये देखिए पूरा इंग्लिश में यहाँ पे लिखा है कि cancellation of NOTIFICATION uploaded on the website of S C E R T for recruitment of the post of assistant professor in S C E R T DIET जो है, और ये पूरा फ्रेश इन्होंने NOTIFICATION जो है वो जारी कर दिया है। क्यों? क्योंकि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो थी वो उसमें गलत दी हुई थी, उसको सही करने के लिए तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को अपडेट किया गया है। ये देखिए मैंने आपको बताया था कि 27 मार्च 2023 को ये इस NOTIFICATION को अपलोड किया गया था और कहा था कि ये फॉर्म आप भर सकते हैं, लेकिन उसको जो है सम क्लर्किकल एरर की वजह से जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो प्रिंट की थी वो गलत हो गई थी, एनेक्सर थर्ड में थी ये, तो इस वजह से इस NOTIFICATION को खारिज कर दिया गया है और नए सिरे से NOTIFICATION जारी किया गया है। तो ये यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जिन लोगों ने फॉर्म पहले से भर दिया था उनको भी दोबारा फॉर्म भरना होगा आपको यहाँ पे। और जो आपने यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ये देखिए पूरा दिख रहा है आपको, मैं थोड़ा सा ब्रॉड करके दिखा रही हूँ। ये जो है उनको अप्लाई अगेन करना होगा, दोबारा से अप्लाई आपको करना पड़ेगा। और जो आपने पहले फ़ीस सबमिट कर दी थी, जिन लोगों ने फॉर्म भर दिया था, तो उनकी फ़ीस जो है वो वापस हो जाएगी। ये पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है, एस सी ई आर टी की वेबसाइट पे अपलोडेड है। ये एस सी ई आर टी की वेबसाइट है दिल्ली की। ये आप यहाँ पे जब इसको गूगल पे डालेंगे तो यहाँ पे पूरा एक फेस खुल के आएगा एस सी ई आर टी का, उसमें ये भी NOTIFICATION है। अब सबसे ज़रूरी है कि फॉर्म भरने की डेट को जो है वो भी अपडेट किया गया है, क्योंकि NOTIFICATION रिवाइज्ड है। तो जो फॉर्म भरने की डेट है ASSISTANT PROFESSOR की एस सी ई आर टी में, उसके लिए आठ अप्रैल यानी कि आज से ही है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। कब से? शाम पाँच बजे से, याद रखिएगा। आप फॉर्म फिल कर सकते हैं एस सी ई आर टी की वेबसाइट पे जाके। और लास्ट डेट जो है वो है छब्बीस अप्रैल, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो ये इस तरह का है, आप आराम से फॉर्म भरिए और जिससे कि आपको एक अच्छी सी जॉब मिल सके। रेपुटेटेड जगह है ये SCERT जो है। तो यहाँ पे पूरा ये दिया हुआ है, देखिए पूरा हिंदी में दिया हुआ है। हिंदी में भी पब्लिश हुआ था कि जिन्होंने पहले से आवेदन कर दिया था उनकी फ़ीस वापस हो जाएगी। और ये वेबसाइट पे आप देख सकते हैं कि जो ASSISTANT PROFESSOR के पद की जो अधिसूचना थी, कितने पद थे, निन्यानवे पद हैं दोस्तों। ठीक है, अभी मैं आगे बताऊंगी कि पद किस किस क्षेत्र में है, कौन कौन से उसमें है। और पहले भी मेरी एक वीडियो है उसमें भी दिया हुआ है, NOTIFICATION सेम वही होगा, बस क्वालिफिकेशन में डिफरेंस कर दिया है, वो आप देख लीजिएगा। फॉर्म भरने की ये डेट दी हुई है कि अभी आज से ही आप भर सकते हैं। ये इसका यहाँ पे जो <clears throat> वो वेबसाइट दी है, ये देखिए पूरा यहाँ पे ये दिया हुआ है कि आप फॉर्म भरने का क्या है, पूरा टेंटेटिव दिया हुआ है। यहाँ पे आठ अप्रैल को भर सकते हैं, छब्बीस अप्रैल लास्ट डेट है। जून जुलाई में आपका एग्ज़ाम होगा, सीबीटी टाइप होगा, कंप्यूटर बेस्ड होगा, इसके साथ साथ आपका इंटरव्यू भी होगा दोस्तों। तो ये चीज़ भी है, इसको देख लीजिएगा। तो ये सब इसमें दिया हुआ है। फिर वैकेंसीज़ कितनी हैं वो मैं पहले ही बता चुकी हूँ, निन्यानवे वैकेंसीज़ हैं। ये सारी रिजर्व और <clears throat> अनरिजर्व कैटेगरी में आप देख सकते हैं। तो ये सब इसमें दिया है, क्लिक here to apply लिखा हुआ है, अगर आप वहाँ पे क्लिक करेंगे तो फॉर्म को भर देंगे आप, जैसे ही उसको वहाँ वेबसाइट पे जाके ओपन करेंगे। ये तो मैंने डाउनलोड कर रखा है तो ये इस वजह से। फिर यहाँ पे पूरी यहाँ पे कैंडिडेट की एज लिमिट और सब दी है, ये मैं बता ही चुकी हूँ पहले कि अट्ठारह से पैंतालीस साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। और जो SCERT में काम करते हैं उन्हें पचास साल है। इसके साथ साथ आपको अपनी जो आपका ओबीसी या एससी के लिए जो क्राइटेरिया दिया है उसमें भी ओबीसी के लिए तीन साल है, एससी के लिए जो है पाँच साल की छूट है, ये सब दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए एज में, यानी कि चालीस से पैंतालीस साल हैं तो एससी वाले एसटी वाले भर सकते हैं, ओबीसी वाले चालीस से तैंतालीस साल वाले भर सकते हैं। तो ये सब यहाँ पे दिया हुआ है, पूरा creamy layer non creamy layer का सब दिया हुआ है। इसके साथ साथ यहाँ पे जो फॉर्म की जो फ़ीस है वो यहाँ पे देख लीजिए, एक बार फिर से दिखा दे रही हूँ। अनरिजर्व के लिए ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सोलह सौ रुपये है। इसके साथ साथ वुमेन, शेड्यूल कास्ट और एक्स सर्विसमैन, शेड्यूल ट्राइब, इन सब के लिए और पीडब्ल्यूडी के लिए ग्यारह सौ रुपये है। यहाँ पे ये सब दिख रहा होगा। ये सब मेरी पहले वाली वीडियो में भी है, आप जाके देख सकते हैं। इसके साथ साथ एग्ज़ाम किस तरह का होगा, ये प्लान ऑफ एग्जामिनेशन है। सीबीटी टाइप एग्ज़ाम होगा, एक सौ पचास क्वेश्चन आएंगे, मल्टीपल चॉइस होंगे। हर गलत क्वेश्चन में आपका वन फोर्थ जो है वो नंबर काट लिया जाएगा। क्वालिफाइंग मार्क्स भी यहाँ बहुत ज़रूरी हैं जो हमें देखने, चालीस परसेंट अनरिजर्व के लिए हैं, तीस percent S C, O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए और पच्चीस परसेंट एस टी के लिए। यानी कि जब आप इतने परसेंट मार्क्स ले आएंगे इस एग्ज़ाम में जो C B T type exam होगा, फिर आप क्वालिफाई कर पाएंगे। उसके बाद आपकी जो है मेरिट बनेगी, कट ऑफ बनेगी, उस कट ऑफ की मेरिट में आप आते हैं नहीं आते हैं, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। तो इस चीज़ को याद रखिएगा दोस्तों।
इसमें कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या है, ये सब दिया हुआ है। इसके साथ साथ मैं आपको यहाँ पे ये दिखा दे रही हूँ कि वैकेंसी जो है किस किस सब्जेक्ट में है और कितनी वैकेंसी है ये सब। तो यहाँ पे ये पे जो फॉर्म है, ये जो NOTIFICATION है बहुत बड़ा, अगर मैं पूरा NOTIFICATION पढ़ूँगी तो बहुत टाइम लगेगा दोस्तों। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो फिर से बता दे रही हूँ। ये देखिए पूरा यहाँ पे दिया है कितनी पोस्ट हैं, किस किस पे, सारी ASSISTANT PROFESSOR की पोस्ट हैं दोस्तों, ये आपको दिख रही हैं यहाँ पे। तो और इसके साथ साथ कितनी पोस्ट हैं ये भी लिखा हुआ है ये आ, सारी, और पूरी लास्ट में आके आपको दिख रहा है यहाँ पे निन्यानवे पोस्ट ये टोटल दिख रही हैं, ठीक है। इसके बाद <clears throat> यहाँ पे सब ये आपको दिख रहा होगा। फिर इसके बाद कहाँ कहाँ आपके सेंटर पड़ेंगे एग्ज़ाम देने के लिए, पूरा दिया, दिल्ली में पड़ेगा, एनसीआर में किस किस जगह पड़ेंगे ये है। फिर इसके बाद आपके लिए जो क्वालिफ़िकेशन है वो लिखी हुई है यहाँ पे, क्या क्वालिफ़िकेशन होनी चाहिए वो सब, और पूरा आप पढ़ लीजिएगा। क्वालिफ़िकेशन में चेंजेस हुए हैं पीएचडी वगैरह और ये सबको लेकर, नेट के लिए लेकर आप ये देख लीजिएगा। और ये सारा किस किस को कितनी कितनी क्वालिफिकेशन। फिर यहाँ पे आ जाता है एग्ज़ाम पैटर्न में क्वेश्चन कितने किस टाइप के आएंगे। जीएस के आएंगे चालीस, टेक टीचिंग एप्टीट्यूड के पचास आएंगे, रिसर्च मेथोडोलॉजी के चार आएंगे और सब्जेक्ट कंसर्न जिस सब्जेक्ट से आप भरेंगे उसके पचास आएंगे। दो घंटे मिलेंगे, यानी कि आपको कितने मिलेंगे, एक सौ बीस मिनट मिलेंगे और क्वेश्चन आपके एक सौ पचास होंगे दोस्तों। स्पीड टेस्ट होगा ये, यानी कि आपको जल्दी करना होगा और करेक्ट आंसर करना होगा क्योंकि माइनस मार्किंग भी है। तो इसमें बहुत कुछ है, आप पूरा देख लीजिएगा दोस्तों। और ये रिवाइज्ड है, आज से आप फॉर्म भर सकते हैं। बच्चे बहुत परेशान थे क्योंकि जो पहले फॉर्म आया था उसमें बच्चे परेशान हो रहे थे कि फॉर्म जैसे ही फॉर्म भरने के लिए अप्लाई कर रहे थे उसमें उसको ये बता रहे थे कि ये डेट जो है वो एक्सपायर हो चुकी है। इससे बच्चे परेशान थे कि NOTIFICATION भी आया है और हम फॉर्म भी नहीं भर पा रहे हैं। तो इसको मैंने पहले ही कहा था कि अगर कुछ चेंजेज होंगे तो उसको अपडेट किया जाएगा निश्चित रूप से दो चार दिनों में। तो देखिए ये अपडेट कर दिया गया है कि हाँ एग्ज़ाम जो है वो कब कब होगा और एग्ज़ाम आपका जून जुलाई में होगा, ये उसमें लिखा ही है। और फॉर्म भरने का आज से ही शुरुआत कर दीजिए दोस्तों, जिससे कि आप अच्छे से फॉर्म भर सकें और एक तैयारी करें, एक अच्छी रेपुटेटेड जॉब पा सकें। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।